तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग बहुत दिन से कोई sound war के वीडियो नहीं आए तो मैंने सोचा चलो इस बार एक sound war का वीडियो बनाते हैं तो इस बार के वीडियो हैं हम लेके आए हैं आपके लिए JBL का cinema SB271 तो आज के इस वीडियो में हम इसी पर बात करने वाले हैं तो सबसे पहले बात करेंगे इसके build quality और design के बारे में तो बात अगर इसके build quality और design की करें तो बहुत ज्यादा sleek और compact design है इसमें आपको silver accent के साथ और black fincing देखने को मिलेगा यह आपको clutter free setup provide करता है wireless सब उफर के साथ इसमें आपको LED display भी देखने को मिल जाएगा volume और mode indicator के लिए जोगे काफ जादा अच्छी बात है वहीं अगर sound quality की बात करें तो इसके sound bar में आपको 2.1 channel दिया हुआ है वो देखने को मिल जाएगा इसके साथ ही दो main left और right speaker और एक अलग से center channel speaker जो dialogue और voice को clear करता है यानि इस पस्ट रुक चे आपको सुनने में मदद करता है और एक main बात जो रह जा रही थी वो यह है कि इसमें आपको Dolby Digital 5.1 और DTS Decoding का भी support देखने को मिल जाएगा अब अगर बात करें इसके total output के बारे में तो इसमें आपको total output 220 watt का देखने को मिल जाएगा वह इसके connectivity की बात करें तो इसमें HDMI ARC और optical input का support देखने को मिल जाएगा और साथ ही इसमें आपको Bluetooth 2.1 वर्जन भी रहेगा जो कि मेरे हिसाब से गुबहुत ज्यादा पुराना हो चुका है यह इसमें कम से कम 5.1 तो होना ही चाहिए था उसे ठीक है कोई दिक्कत वादी बा काम आता है और साथ ही इसमें night mode दिया गया है night mode मतलब की का एक camera अबरा लगाए गया इसमें जो night mode वे clear photo आता है यह night mode को जो काम है इससे आप base को कम कर सकते हैं और दाइलाग को या wise को अच्छे से clear सुन सकते हैं तो यह मतलब इसको night mode देने की का जरूरती है इसका नाम और कुछ रख़कते थे इसके specification की बात करें तो इसका weight लगबग 4.5 kg है और power consumption 65 watt और साथ ही इसकी frequency response जो है वो 40 Hz से लेके 20 kHz तक होती है वहीं अगर हम इसके pros और cons की बात करें तो इसे काफी pros हैं जैसे की बहतर sound quality, wireless subwoofer, voice mode और साथ ही बहतर दाम और इसके अलावा इसमें एक साल की warranty भी देखने को मिल जाएगी और साथ ही साथ इसमें आपको night mode भी देखने को मिल जाएगा जो कि काफी amazing बात वने वाली है और वहीं अगर cons की बात करें तो कोई built-in wifi connectivity नहीं है और ना ही 4K HDR pass through और सबसे खतरनाक बात जो मैं आपको बताने वाला हूं इसमें आपको कोई भी USB port देखने को नहीं बीलेगा यह मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आया बागी आप लोग को कैसा समझ आया आप comment करके बताएगा जरूर बागी ज्यादा को इतने बड़े इसमें cons भी नहीं है इस बात यहां पर और सामने आती है वो यह कि JBL की जो sound quality होती है वो दमदार होती है तो इसलिए यह पैसे लेते हैं और यह quality भी अच्छी देते हैं इसका जो base होता है वो एकदम perfect base होता है क्योंकि यह हमें sound quality provide कराते हैं तो इसलिए पैसे ज्यादा लेते हैं हां यह faculties भी देते होगी कि मैं क्या करना चाहरा हूं अगर आप इतना और और कोई home theater अगर आप 10,000 तक खरीद देंगे तो उसमें आपको बहुत सारे features देखने को मिल जाएंगे लग की 5.1 channel भी होगा सब कुछ होगा उसमें लेकिन वो उसका base जो है वो कुछ दिनों बाद खराब हो जाएगा या तो आपको basic base सुनाई देगा आपको player vocals नहीं आएंगे यह सारी problems आ जाती है बट जेवील हो गया sony हो गया Samsung हो गया यह सारी company जो है जो बनाती है home theater मतलब कि इनका जो base होता है वो एक्दम perfect होता है और यह इनके जो sound bar के जो vocals निकल के आते हैं clear आते हैं तो इससे आप इस sound quality की बात करें तो sound quality JBL है और यह sound quality इसकी एक number है तो आप इसको check out करके देख सकते हैं गर आप लेने की सोच रहे हैं तो आप ले सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि जो sound quality मिलने वाली है वह आपको मतलब की आपका पैसा वसूल है यह बान लीजिए अगर किसी और sound bar के उपर आप वीडियो देखने चाहते हैं या information चाहते हैं तो हमको कमेंट करके वीडियो बताएं और हम आपको उसका review करके देंगे और कोसिस यही रहती है कि जित इतना हो सगे उतना true review करते हैं उसमें कोई दिक्का करी बात नहीं है information अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अच्छानों को सब्सक्राइब करें